दोस्तों, आपने कभी महसूस किया होगा कि जब हम एक जगह पर लंबे वक्त तक बैठ जाते हैं, आलती पालथी मारकर बैठते हैं या फिर पैर के ऊपर पैर क्रॉस करके बैठ जाते हैं, या फिर सोते वक्त आप अपने हाथों के ऊपर सो गए तो वहाँ पर झुंझुनाहट या फिर सुनपन का एहसास होता है। वैसे शरीर के किसी भी अंग का सो जाना, झंझनाहट होना, सुन्नपन का एहसास होना एक नॉर्मल सी प्रॉब्लम है। ऐसा हर किसी के साथ होता है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऐसी स्थिति में नसें जो हैं दब जाती हैं, जिससे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं होता, जिसकी वजह से हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं। वैसे तो ये कुछ समय के बाद अपने आप ठीक भी हो जाता है, लेकिन अगर ऐसा बार बार होता है तो आप इसे इग्नोर ना करें, क्योंकि ये आगे चलकर बहुत बड़ी परेशानी खड़ी कर सकती है। तो आप इसे हल्के में बिल्कुल भी ना लें। ऐसा बार बार तब होता है जब नसों में किसी भी तरह से चोट लग जाती है, या फिर जो लोग बहुत ज़्यादा ड्रिंकर होते हैं, शराब पीते हैं, अल्कोहल ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, या बहुत ज़्यादा ठंडी चीज़ों का सेवन करते हैं, स्मोकर हैं, धूम्रपान करते हैं, इसके अलावा जिनको डायबिटीज़ है, ब्लड शुगर लेवल हमेशा बढ़ा हुआ रहता है, तो उनके साथ इस तरह की प्रॉब्लम हमेशा होती रहती है। इसके अलावा शरीर में कुछ पोषक तत्व होते हैं, उसकी कमी से भी हाथ पैर सो जाते हैं और झंझनाहट की समस्या देखी जाती है। तो उसमें से है दोस्तों फॉलिक एसिड, आयरन और विटामिन बी ट्वेल्व। तो अगर आप भी या फिर परिवार में कोई ऐसा सदस्य हो जो हाथ पैर सो जाने की समस्या से दो चार होते रहते हैं, यानी हमेशा इस तरह की दिक्कत होती है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको कुछ होम रेमेडी बताने वाले हैं, घरेलू नुस्खे बताने वाले हैं। साथ में आपको हम कुछ डाइट के बारे में बताएंगे जिसे फॉलो करने से इस तरह की दिक्कत आपको कभी भी नहीं होगी और हमेशा आप स्वस्थ रहोगे और जड़ से इसका इलाज हो जाएगा। तो तीन विटामिन की बात करते हैं, फॉलिक एसिड, आयरन और बी ट्वेल्व। दोस्तों, ये तीनों ही विटामिन ऐसे होते हैं जो रेड ब्लड सेल्स को बनाते हैं और लीवर तक पहुंचाते हैं। अगर हमारे शरीर में रेड ब्लड सेल्स नहीं बनेंगे तो हीमोग्लोबिन, ऑक्सीजन शरीर के पूरे भाग तक नहीं पहुंच पाएंगे। शरीर में दोस्तों नसों का एक जाल बिछा हुआ है। हमारे नसों के ऊपर एक कवर चढ़ी होती है जिसे माइलिन कहते हैं, और हमारे शरीर में अगर बी ट्वेल्व की कमी आ जाए तो ये कवर वीक पड़ जाती है, जिस वजह से नसें भी दब जाती है और ब्लड का सर्कुलेशन और ऑक्सीजन का प्रवाह सही से नहीं हो पाता, जिस कारण हाथ पैर सो जाते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व की बात की जाए तो हमारे देश में काफी ऐसे लोग हैं जिनके शरीर में इसकी कमी देखी जाती है, खासकर वेजिटेरियन लोगों में। जो प्योर वेजिटेरियन हैं उनमें बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी देखी गई है, क्योंकि जो लोग प्योर वेजिटेरियन हैं और जो लोग डेयरी प्रोडक्ट भी कंज्यूम नहीं करते हैं या फिर कभी-कभी करते हैं तो उनके शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है। वैसे आपको बता दूं कि vitamin B twelve water soluble vitamin होता है और ये डेयरी प्रोडक्ट या फिर नॉन वेजिटेरियन चीजों में ही पाया जाता है, साग सब्जियों में, फल फ्रूट्स में नहीं पाया जाता है। तो इसलिए जो प्योर वेजिटेरियन हैं और जो दूध भी नहीं पीते हैं तो उनके शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है। तो आपको अगर हाथ पैर सो जाने की समस्या है तो जरूर आप बी ट्वेल्व की जांच करवा लीजिए। चलिए अब जानते हैं आयरन, फॉलिक एसिड और बी ट्वेल्व की कमी कैसे आप पूरी कर सकते हैं। तो मैं आपको एक घरेलू नुस्खा बता रहा हूं जिसका सेवन आपको लगातार करना है। देखिए दोस्तों, ये है मुनक्का। तो इस घरेलू नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको 10 से 12 मुनक्के लेने हैं और साथ में लेना है आपको मेथी के दाने। आपको मेथी दाने एक चम्मच की मात्रा में लेना है, उसे भिगोकर छोड़ देना है और मुनक्के को भी पानी में भिगोकर रात भर के लिए छोड़ देना है। इन्हें अलग अलग कटोरी में भिगो कर रखिएगा। सुबह जब आप उठेंगे तो सबसे पहले आपको मेथी के दानों को चबा चबा कर खा लेना है और बचे हुए पानी को पी लेना है। और ये जो मुनक्का है इसका सेवन आपको नाश्ते के साथ करना है। इसका सेवन करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। एक बड़ा गिलास गुनगुना दूध लीजिए, इसमें मिठास के लिए मिश्री मिला दीजिए और इन मुनक्कों को खाकर ऊपर से इस दूध को पी लेना है। इससे दोस्तों आपके शरीर में फॉलिक एसिड, आयरन और बी ट्वेल्व की कमी पूरी हो जाएगी। साथ ही साथ आपके शरीर को कैल्शियम, विटामिन डी थ्री और प्रोटीन भी काफी मात्रा में मिलेंगे, जिससे आपके नसें मजबूत हो जाएंगी, आपके मसल्स मजबूत हो जाएंगे और जो हाथ पर सोने की समस्या है, बार बार हाथ पर सो जाते हैं, झंझनाहट की समस्या है, तो उसमें भी आपको फायदा मिलेगा। इसके अलावा आपको ऐसी चीजें खानी हैं जिनमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड पर्याप्त मात्रा में हो। तो ओमेगा थ्री फैटी एसिड के लिए आप अलसी खा सकते हैं, चिया सीड्स खा सकते हैं, वॉलनट्स खा सकते हैं या फिर आप मछली खा सकते हैं। वीक में दो दिन मछलियां जरूर खाएं। अगर आप प्योर वेजिटेरियन हैं तो वॉलनट्स या फिर अलसी का सेवन करें, नहीं तो इस गर्मी का मौसम में आप चिया सीड्स का सेवन कर सकते हैं। चिया सीड्स में भी काफी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है, तो इन्हें जरूर डाइट में शामिल कीजिएगा। तो दोस्तों इस रेमेडी को फॉलो करने से, इस डाइट को फॉलो करने से आप नसों की कमजोरी और हाथ पैर में झुंझुनाहट की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पा लोगे। आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और जाते जाते इस वीडियो को जरूर लाइक करते जाइएगा। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू.